हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo के मास्टर वीडियो के हिंदी व्याकरण में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उपसर्ग की। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट प्रतियोगी परीक्षा को देते हैं, जैसे कि शिक्षक भर्ती परीक्षाएं होती हैं, तो उनके लिए ये जो पहला पार्ट होता है, पहला पेपर होता है, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। इसके अलावा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, हिंदी व्याकरण से संबंधित, हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो का पूरा का पूरा जखीरा भरा हुआ है, तो आप उन वीडियोस को जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, सभी वीडियो परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। तो उपसर्ग पर बात करेंगे तो सबसे पहले उपसर्ग की परिभाषा देख लेते हैं। जो शब्दांश किसी मूल शब्द के पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता उत्पन्न कर देता है, उन शब्दांशों को उपसर्ग कहते हैं। जैसे हार एक शब्द है, इस शब्द के पहले यदि सम, वि, प्रा उपसर्ग जोड़ दिए जाएं तो संहार, संहार, विधनहार, विहार, प्राधनहार, प्रहार तथा उपधनहार, उपहार शब्द बनेंगे। यहाँ उपसर्ग जुड़कर बने सभी शब्दों का अर्थ हार शब्दों से भिन्न है। उपसर्गों का अपना स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। मूल शब्द के साथ जुड़कर ये नया अर्थ देते हैं। इनका स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता। जब किसी मूल शब्द के साथ कोई उपसर्ग जुड़ता है तो उनमें संधि के नियम भी लागू होते हैं। संस्कृत उपसर्गों का अर्थ कहीं-कहीं नहीं भी निकलता है। जैसे आरंभ, आरंभ का अर्थ है शुरुआत। इसमें प्रा उपसर्ग जोड़ने पर नया शब्द प्रारंभ बनता है, जिसका अर्थ भी शुरुआत ही निकलता है। नोट: यह जरूरी नहीं है कि एक शब्द के साथ एक ही उपसर्ग जुड़े। कभी-कभी एक शब्द के साथ एक से अधिक उपसर्ग जुड़ सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे दिया हुआ है, सम धन आ धन लोचन समालोचन, सुधन आ धन गत स्वागत, प्रतिधन उपधन कार प्रत्युपकार, सुधन प्राधन स्थान सुप्रस्थान, सतधन आ धन चार सदाचार, अनधन आ धन गत अनागत, अनधन आ धन चार अनाचार, आधन प्रा पराधन जय अपराजय।
उपसर्ग के भेद, कितने भेद होते हैं उपसर्ग के? हिंदी भाषा में चार प्रकार के उपसर्ग प्रयुक्त होते हैं। कौन-कौन से हैं? पहला है संस्कृत के उपसर्ग, दूसरा देशी अर्थात हिंदी के उपसर्ग, तीसरा विदेशी अर्थात उर्दू, अंग्रेजी, फारसी आदि भाषाओं के उपसर्ग, तीसरा अरे चौथा अवयव शब्द जो उपसर्ग की तरह प्रयुक्त होते हैं। सबसे पहले देखते हैं संस्कृत के उपसर्गों के बारे में। संस्कृत में कुल 22 उपसर्ग होते हैं। कितने? 22 उपसर्ग होते हैं। वे उपसर्ग तत्सम शब्दों के साथ हिंदी में प्रयुक्त होते हैं, इसलिए इन्हें संस्कृत के उपसर्ग कहते हैं। जैसे एक तरफ लिखा हुआ है उपसर्ग और दूसरी तरफ अर्थ है बीच में और अंत में है उसके उदाहरण। उपसर्ग, अर्थ और उदाहरण। पहला है अति, अधिक, ऊपर, अत्यंत, अतिरिक्त, अतिवृष्टि, अत्यधिक, अतिशय, अतिक्रमण, अतिशीघ्र, अत्याचार, अत्युक्ति, अत्यावश्यक, अत्यल्प, अतिसार, अतीव। दूसरा शब्द है अधि, अर्थ है प्रधान या श्रेष्ठ। उदाहरण है अधिकार, अधिपति, अधिपति, अधिनियम, अध्यक्ष, अधिकरण, अध्ययन, अधिगम, अधिकृत, अधिनायक, अधिभार, अधिशेष, अध्यादेश, अधीक्षण, अध्यापक, अधिग्रहण, अध्याय। तीसरा शब्द है अनु, अर्थ है पीछे, क्रम। अनुचर, अनुसार, अनुग्रह, अनुकूल, अनुकरण, अनुरूप, अनुशासन, अनुरोध, अनुमान, अनुज, अनुबंध, अनुष्ठान, अनुदित, अनुप्रास, अन्वेषण, अनुराग, अनुभव, अनुदार, अनुदित, अन्विति, अनुज्ञा, अनुवर्तन, अन्वय, अनुभार, अन्वीक्षा, अन्वीक्षण, अन्विष्ट, अन्वेक्षण, अन्वेक्षक। चौथा है अप, इसका अर्थ है बुरा या अभाव। अपयश, अपकार, अपव्यय, अपहरण, अपमान, अपवाद, अपशब्द, अपकीर्ति, अपवर्तन, अपशिष्ट, अपवर्जन, अपेक्षा, अपकर्षण, अपघटन, अपवाह, अपभ्रंश। अगला शब्द है अव, अर्थ है नीचे या हीन या बुरा। उदाहरण है अवगुण, अवतार, अवनति, अवरुद्ध, अवधारणा, अवशेष, अवसान, अवकाश, अवमूल्यन, अवसाद, अवधान, अवलोकन, अवसर, अवचेतना, आवाप्ति, अवगत, अवज्ञा, अवस्था, अवमानना।
फिर अगला शब्द है अभि, जिसका अर्थ है सामने या पास। उदाहरण है अभिमान, अभिमुख, अभिमत, अभिनय, अभिनव, अभिवादन, अभियोग, अभिमन्यु, अभिज्ञान, अभियुक्त, अभिषेक, अभिनेता, अभिराम, अभिवृद्धि, अभिलाषा, अभिकरण, अभीष्ट, अभ्यास, अभ्यंतर, अभ्युदय, अभ्यागत, अभिशाप। अगला शब्द है आ, अर्थ है तक, सहित। आजन्म, आमरण, आगमन, आक्रमण, आहार, आयात, आतप, आजीवन, आदान, आसार, आकर्षण, आलेख, आभार, आधार, आगार, आश्रय, आगत, आकर। अगला शब्द है उत, ऊंचा या श्रेष्ठ। उदाहरण है उत्साह, उत्कंठा, उत्थान, उत्तम, उत्पन्न, उत्पत्ति, उत्पीड़न, उत्कृष्ट, उद्धार, उद्धार, उज्ज्वल, उद्योग, उल्लेख। फिर अगला शब्द है उप, जिसका अर्थ है पास, गौण या सहायक। उदाहरण है उपवन, उपदेश, उपमंत्री, उपकार, उपनाम, उपनयन, उपस्थिति, उपन्यास, उपचार, उपयोग, उपांग, उपमन्यु, उपराष्ट्रपति, उपकृत, उपहार, उपसंहार, उपलक्ष्य, उपहास, उपकुलपति, उपयुक्त, उपायुक्त, उपखंड, उपक्रम, उपग्रह। अगला शब्द है दुर, बुरा, कठिन या विपरीत। अर्थ इसका उदाहरण है दुर्जन, दुर्दशा, दुर्लभ, दुराचार, दुराशा, दुराग्रह, दुर्भाग्य, दुर्योधन, दुर्गम, दुर्बल, दुर्गति, दुर्वासा, दुर्भिक्ष, दुर्गुण। फिर अगला शब्द है दुस, जिसका अर्थ है बुरा या कठिन। उदाहरण है दुस्साहस, दुष्कार्य, दुष्चरित, दुष्कर, दुश्चिंता, दुशासन, दुष्कर्म, दुस्साध्य, दुस्तर, दुस्पर्शी। फिर शब्द है नि, जिसका अर्थ है रहित, विशेष या अधिकता। उदाहरण है निगम, निपुण, निवारण, निडर, निवास, निदान, निरोध, नियम, निबंध, निगम, निमग्न, निकास, निहित, निहत्था, निधि, निवेश, न्यस्त, निलंबन, निकम्मा, निवृत्त, निकाय, निधन। अगला शब्द है निर, जिसका अर्थ है निषेध या विपरीत, बड़ा या बाहर। उदाहरण है निर्लज्ज, निर्भय, निर्णय, निर्दोष, निरपराध, निराकार, निराहार, निर्धन, निरोग, निराशा, निर्विघ्न, निर्दोष, निर्गुण, निर्भिमान, निर्वाह, निर्जन, निर्यात, निर्दयी, निर्मल, निर्भीक, निरीक्षक, निर्माता, निर्वाचन, निर्विरोध, निरर्थक, निरस्त, निर्निमेष, निर्भय, निरंजन, निरुपम।
फिर अगला शब्द है निस, जिसका अर्थ है रहित, अच्छी तरह से या बड़ा। उदाहरण है निश्चल, निश्चय, निस्सार, निसंदेह, निश्चल, निष्काम, निसंकोच, निस्वार्थ, निस्तारण, निष्कपट, निष्कासन। अगला शब्द है परा, जिसका अर्थ है पीछे, तिरस्कार या विपरीत। उदाहरण है पराजय, पराभव, पराक्रम, परामर्श, पराधीन, परावर्तन, परास्त, पर, पराकाष्ठा। फिर शब्द है परि, जिसका अर्थ है पूर्ण, पास, चारों ओर। उदाहरण है परिणाम, परिवर्तन, परिश्रम, परिक्रमा, परिवार, परिपूर्ण, परिमार्जन, परिमाप, परिसर, परिधि, परिणति, परिपक्व, परिचर्या, परिचर्चा, परिकल्पना, परिभ्रमण, पर्यावरण, पर्यवेक्षण, परीक्षा, परिणय, परिग्रह, पर्यटन, परिचय। फिर शब्द है प्रति, जिसका अर्थ है प्रति एक या उल्टा। उदाहरण है प्रतिदिन, प्रतिनिधि, प्रतिपक्ष, प्रत्यक्ष, प्रतिकूल, प्रतिक्षण, प्रतिमास, प्रतिरोध, प्रतिलिपि, प्रतिमान, प्रतिग्राम, प्रतिज्ञा, प्रत्यावन, प्रत्यावर्तन, प्रतिमा, प्र, प्रतिष्ठा, प्रतिभा, प्रतीक्षा। अगला शब्द है प्रा, जिसका अर्थ है अधिक, आगे या उत्कृष्ट। उदाहरण है प्रथम, प्रबल, प्रहार, प्रभाव, प्रकार, प्रदान, प्रयोग, प्रचार, प्रक्रिया, प्रवाह, प्रपंच, प्रगति, प्रदर्शन, प्रलय, प्रमाण, प्रसिद्ध, प्रख्यात, प्रस्थान, प्रेषण, प्रमेय, प्रवेश, प्रलाप, प्रज्वलित, प्रमोद, प्रकाश, प्रदीप। अगला शब्द है वि, जिसका अर्थ है विशेष, अभाव या भिन्न। उदाहरण है वियोग, विभाग, विनाश, विज्ञान, विजय, विदेश, व्याकुल, विकृत, विकट, विपक्ष, विचार, विशेष, विराम, विकल, विमल, विरोध, विकास, विव्रत, विमान, व्याकरण, विख्यात, विलोम, विवाद, विवाह। अगला शब्द है सम, जिसका अर्थ है संपूर्ण, उत्तम या अच्छी तरह। उदाहरण है संसार, सम्मान, संतोष, संयोग, संकल्प, संचय, संगम, संगति, संबोधन, समीक्षा, संहार, संवाद, सम्मति, समाचार, समुचित, समर्थ, संदेह, संविधान, संचालन, समर्पण, संक्षेप, संशय, संपर्क, संसद, संयम, संबंध, संकीर्ण, समग्र।
फिर अगला शब्द है अपि, जिसका अर्थ है निश्चय और भी। उदाहरण अपितु, अभिद, अपिधान, अपिहित, अपिबद्ध, अपिव्रत। फिर अगला शब्द है सु, जिसका अर्थ है अच्छा, अधिक, सरल। उदाहरण है सुलेख, सुयश, सुपुत्र, सुयोग, सुगंध, सुगति, सुबोध, सुपुत्र, सुकन्या, सुफल, सुकाल, सुकर्म, सुगम, सुकर, सुदिन, सुलभ, सुमन, सुशील, सुविचार, सुमंत्र, सुनार, स्वागत, सुदूर, सुदृढ़, सुनैना, सुरक्षा, सुमति, सुभाष, सुरेखा, सुनीता, सुलक्षणा, सुपारी, सुचारु, सुपुत्री। तो ये थे संस्कृत के। अब बात करते हैं हिंदी के उपसर्ग या विदेशी शब्द। उपसर्ग अर्थ है और फिर उदाहरण है, सॉरी हिंदी के उपसर्ग देखेंगे, ठीक है। आ रहित, निषेध इसका अर्थ है और उदाहरण है अचेतन, अजान, अथाह, असाध्य, अकाट्य, अटल, अलग, अछूत, अभागा, अमर, अज्ञान, अमोल, अमृत, अधर्म, अकाल, अतुल, अतल, अरुचि, अवैतनिक, अक्षत, अजीर्ण, अपध्य, अचिर, अजर, अनाम, अजन्मा, अकारण, अहित, अहर्ता। अन जिसका अर्थ है अभाव या निषेध। उदाहरण है अनपढ़, अनजान, अनबन, अनमोल, अनमेल, अनहित, अनसुनी, अनकही, अनहोनी, अनदेखी, अनमना, अनखाया, अनचाहा, अनसुना। फिर अगला शब्द है अध, आधा। उदाहरण है अधपक्खा, अधमरा, अधजला, अधखिला, अध कचरा। फिर शब्द है आप, अर्थ है स्वयं। आप बीती, आप काज, आप कही, आप देखी, आप सुनी, आप कर, आप निधि। फिर शब्द है उ, अर्थ है उ। उदाहरण है उचक्का, उजड़ना, उछलना, उखाड़ना, उभार। उन अर्थ है एक कम। उदाहरण है उन्नीस, उनतीस, उनचालीस, उनचास, उनसठ, उनहत्तर, उनासी। फिर शब्द है औ, उदाहरण है हीन या निषेध। उद अर्थ है हीन या निषेध। उदाहरण है अवगुण, अवसर, अवहड़, अवघट, औरस। फिर है का, अर्थ है बुरा। उदाहरण है कपूत, कलंक, कठोर, कसूर, कमर, कमाल, कपास, कगार, कच, कजरा, कमल, कमरा, कजरी, कजली, कचरा। फिर है का, अर्थ है बुरा। उदाहरण है कायर, कापुरुष, काजल, कातर, कातिल, कातना, कायम, काफिर।
फिर है कु, अर्थ है बुरा या हीन। उदाहरण है कुरूप, कुपुत्र, कुकर्म, कुख्यात, कुमार्ग, कुपथ, कुगति, कुमति, कुकृत्य, कुविचार, कुपात्र, कुसंग, कुसंगति, कुयोग, कुमाता, कुचाल, कुचक्र, कुरीति, कुप्रबंध। फिर है चौ, चार, चौराहा, चौपाल, चौपड़, चौमासा, चौपाया, चौरंगा, चौसर, चौपाई, चौमुखा, चौकोर, चौगुना, चौबीस, चौखट, चौतरफा। फिर है ती, जिसका अर्थ है तीन। उदाहरण है तिराहा, तिकोना, तिरंगा, तिपाई, तिमाही, तिगुनी, तिकड़ी। फिर है दु, जिसका अर्थ है दो या बुरा। उदाहरण है दुमुहा, दुबला, दुरंग, दुलती, दुनाली, दुराहा, दुला, दुकाल, दुभासिया, दुशाला, दुदा, दुलार, दुधारू, दुपहिया। फिर है नाना, अर्थ है विविध। उदाहरण है नाना प्रकार, नाना रूप, नाना जाति। फिर है नी, अर्थ है अभाव। उदाहरण है निकम्मा, निहत्ता, निठल्ला, निडर, निवास, निदान। फिर अगला शब्द है पच, अर्थ है पांच। उदाहरण है पचरंगा, पचमेल, पचकुटा। फिर है पर, अर्थ है दूसरा। उदाहरण है परकाज, परदेश, परकोटा, परहित, परदेसी, परजीवी, परपुरुष, पर निंदा, पराधीन, परोपकार। फिर अगला शब्द है बाहु, बहु, अर्थ है ज्यादा। उदाहरण है बहुमूल्य, बहुवचन, बहुमत, बहुधा, बहुभुज, बहुब्रीहि। फिर है बिन, अर्थ है बिना। उदाहरण है बिन खाया, बिन ब्याहा, बिन बोया, बिन चाहा, बिन जाना, बिन देखा, बिन बुलाया, बिन सोचा। फिर अगला शब्द है भर, अर्थ है पूरा। उदाहरण है भरपेट, भरपूर, भरकम, भरसक, भरतार, भरमार, भरपाई। फिर शब्द है सा, अर्थ है सहित। उदाहरण है सपूत, सफल, सबल, सजग, सचेत, सकाम, ससम्मान, सप्रेम, सरस, सघन, सजीव, सजग, सकुशल। अगला शब्द है सम, अर्थ है समान। उदाहरण है समतल, समदर्शी, समकक्ष, समकोण, समबाहु, समरस, समकालीन, समवर्ती, सममित। अगला शब्द है विदेशी, सॉरी, अगला है विदेशी उपसर्ग, जिसमें बहुत सारे शब्द आते हैं। हिंदी में विदेशी भाषाओं के उपसर्ग भी प्रयुक्त होते हैं। विशेष रूप से उर्दू, फारसी और अंग्रेजी के कई उपसर्ग अपनाए जाते हैं। इसमें विदेशी उपसर्ग में क्या है कि उर्दू, फारसी और अंग्रेजी के शब्द अपनाए जाते हैं। इनमें से कतिपय इस प्रकार हैं। उदाहरण है उर्दू के, उर्दू फारसी के उपसर्ग सबसे पहले देखेंगे।
अल निश्चित अर्थ होता है और इसका उदाहरण है अलगरज, अलविदा, अलबत्ता, अलहदा, अलबेला, अल अलमस्त। अगला है कम, जिसका अर्थ होता है थोड़ा या हीन। उदाहरण है कमबख्त, कमजोर, कमसिन, कम कीमत, कम अक्ल, कम खर्च। फिर है खुश, अर्थ है प्रसन्न या अच्छा, जिसका अर्थ है, जिसका उदाहरण है खुशबू, खुशदिल, खुश खुश मिजाज, खुशनुमा, खुशहाल, खुशनसीब, खुशकिस्मत, खुशखबरी। अगला शब्द है गैर, जिसका अर्थ है निषेध या रहित। उदाहरण है गैर हाजिर, गैर कानूनी, गैर कौम, गैर मर्द, गैर सरकारी, गैर वाजिब, गैर जिम्मेदार। फिर अगला शब्द है दर, जिसका अर्थ है में। उदाहरण है दरअसल, दरकार, दरमियान, दरबदर, दर हकीकत, दरबार, दरखास्त, दरकिनार, दरगुजर। फिर अगला शब्द है ना, जिसका अर्थ है नहीं। उदाहरण है नालायक, नापसंद, नामुमकिन, नाकाम, नाबालिग, नाराज, नादान, नाचीज, नागवार, नाखुश, ना समझ, नापाक, ना इंसाफ। अगला शब्द है बा, अर्थ है अनुसार या साथ। उदाहरण है बा मौका, बाकायदा, बा इज्जत, बा मुलायजा, बा अदब, बादल, बादाम। फिर है बद, जिसका अर्थ है बुरा। उदाहरण है बदनाम, बदमाश, बदचलन, बदहजमी, बदबू, बदतमीज, बदहवास, बदसूरत, बद इंतजाम, बदकिस्मत, बदरंग, बदहाल। फिर शब्द है बे, जिसका अर्थ है बिना या रहित। उदाहरण है बेईमान, बेचारा, बेअक्ल, बेहिसाब, बेमिसाल, बेहाल, बेवकूफ़, बेदाग, बेकसूर, बेपरवाह, बेकार, बेकाम, बेघर, बेवफा, बेदर्द, बेसमझ, बेवजह, बेचैन, बेशुमार, बेहोश, बेइज्जत, बेरहम, बेसहारा, बेरोजगार, बेवक्त, बेकरार, बेअसर। फिर है ला, जिसका अर्थ है परे या बिना। उदाहरण है लापरवाह, लाचार, लावारिस, लापता, लाजवाब, ला इलाज। फिर है सर, जिसका अर्थ है मुख्य। उदाहरण है सरकार, सरदार, सरपंच, सरहद, सरनाम, सरफरोश। अगला शब्द है हम, अर्थ है साथ या समान। उदाहरण है हमदर्दी, हमराज, हमदम, हम वतन, हमराह, हमदर्द, हम उम्र, हम सफ़र, हम शक्ल, हम जोली, हम राही, हम पेशा। अगला शब्द है हर, प्रत्येक। उदाहरण, इसका अर्थ है, उदाहरण है हर दिन, हर एक, हर साल, हर दम, हर रोज़, हर बात, हर चीज़, हर बार, हर वक्त, हर घड़ी, हर हाल, हर कोई, हर तरफ।
अगला शब्द है बा, जिसका अर्थ है सहित। उदाहरण है बखूबी, बतौर, बशर्ते, बतर्ज, बकौल, बदौलत, बमुश्किल, बदस्तूर, बगैर, बनाम। फिर शब्द है बिला, जिसका अर्थ है बिना। उदाहरण है बिला कसूर, बिला वजह। फिर शब्द है बेश, अत्यधिक, बेश कीमती, बेश कीमती इसका उदाहरण है। फिर है नेक, अर्थ है भला। उदाहरण है नेक राह, नेक दिल, नेक नाम। अगला शब्द है ऐन, ठीक इसका अर्थ है। उदाहरण है ऐन वक्त, ऐन जगह, ऐन मौके। अंग्रेजी के उपसर्ग देख लेते हैं।
सब, सब का अर्थ है छोटा। उदाहरण है sub register, sub inspector, sub committee, sub जज। फिर है हेड, अर्थ है प्रमुख। उदाहरण है headmaster, head office, head constable. फिर है एक्स, अर्थ है मुक्त। उदाहरण है express, ex principal, ex commissioner, ex student. फिर है हाफ, अर्थ है आधा। उदाहरण है half ticket, half rate, half kameez, half pant. फिर है को, अर्थ है सहित। उदाहरण है कोऑपरेटिव, कोऑपरेशन, को स्टार। अगला शब्द है डिप्टी, स्थान, अर्थ है स्थानापन्न प्रतिनिधि। उदाहरण है deputy minister, deputy manager, deputy collector, deputy registrar. शब्द है वाइस, अर्थ है उप। उदाहरण है vice principal, vice chancellor, vice president. शब्द है जनरल, अर्थ है सामान्य। उदाहरण है जनरल मैनेजर, जनरल इंश्योरेंस। अगला शब्द है चीफ, अर्थ है मुख्य। उदाहरण है चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी। फिर शब्द है, सॉरी, फिर पॉइंट है हमारा उपसर्ग की तरह प्रयुक्त अवयव। उपर्युक्त उपसर्गों के अतिरिक्त हिंदी में संस्कृत के कुछ अवयव, विशेषण और शब्दांश भी उपसर्गों की तरह प्रयुक्त होते हैं। जैसे अ अर्थ है निषेध। उदाहरण है अप्राकृतिक, अकृत्रिम, अधर्म, अनाथ, अपूर्ण, अभाव, अमूल्य। अगला शब्द है अधः, नीचे, अर्थ है इसका। उदाहरण है अधः पतन, अधोगति, अधोमुख। शब्द है अन, अर्थ है निषेध। उदाहरण है अनंत, अनादि, अनागत, अनर्थ। शब्द है अंतर या अंतः, अर्थ है भीतर। उदाहरण है अंतःकरण, अंतः प्रांतीय, अंतर्गत, अंतरात्मा, अंतर्धान, अंतर्दशा, अंतर्यामी, अंतरिक्ष, अंतर्मन, अंतर अंतर्ज्ञान, अंतर्देशीय, अंतर्द्वंद्व, अंतर्राष्ट्रीय।
अगला शब्द है अमा, अर्थ है अमावस्या, सॉरी उदाहरण है अमावस्या, अमात्य। फिर शब्द है अलम, अर्थ है बहुत या काफी। उदाहरण है अलंकरण, अलंकृत, अलंकार। फिर शब्द है आत्म, अर्थ है स्वयं। उदाहरण है आत्मकथा, आत्मघात, आत्मबल, आत्मानुभूति, आत्महत्या, आत्मज, आत्मश्लाघा, आत्मसमर्पण, आत्मोत्सर्ग, आत्मज्ञान, आत्मसात, आत्मविश्वास। फिर शब्द है आविर या अविह, अर्थ है प्रकट। उदाहरण है आविर्भाव, आविर्भूत। अगला शब्द है आविष या आविह, उदाहरण है आविष्कार, आविष्कृत। फिर शब्द है इति, अर्थ है अंत या ऐसा। उदाहरण है इतिश्री, इतिहास इत्यादि, इतिवृत्त, इतिवार्ता। शब्द है चिर, अर्थ है बहुत। उदाहरण है चिरकाल, चिरंतन, चिरायु, चिरंजीव, चिरस्थायी, चिरपरिचित, चिरपरिचित, चिर प्रतीक्षित, चिरस्मरणीय, चिर चिरनिद्रा। शब्द है तत्, अर्थ है उस समय। उदाहरण है तल्लीन, तन्मय, तद्वित, तदनंतर, तत्काल, तत्क्षण, तत्पश्चात, तत्सम, तत्कालीन, तदुपरांत, तत्पर। फिर शब्द है तिरस, तिरी, तिरह, अर्थ है हीन या बुरा। उदाहरण है तिरस्कार, तिरस्कृत, तिरोभाव, तिरोहित, तिरोधान। अगला शब्द है प्राक, अर्थ है पहले। उदाहरण है प्राकथन, प्राकलन, प्रागैतिहासिक, प्राग्वैदिक, प्राक्तन, प्राकृत। फिर है ना, अर्थ है अभाव। उदाहरण है नकुल, नपुंसक, नास्तिक, नग। शब्द है प्रातः, अर्थ है सुबह। उदाहरण है प्रातः काल, प्रातः वंदना, प्रातः स्मरणीय। अगला शब्द है प्रादुर, अर्थ है प्रकट। उदाहरण है प्रादुर्भाव, प्रादुर्भूत। फिर शब्द है पुनर् या पुनः, अर्थ है फिर। उदाहरण है पुनर्जन्म, पुनरागमन, पुनरुदय, पुनर्विवाह, पुनर्मिलन, पुनर्विचार, पुनरुद्धार, पुनर्वास, पुनर्मूल्यांकन, पुनरीक्षण, पुनरुत्थान, पुनर्निर्माण। शब्द है पूरा, अर्थ है प्राचीन। उदाहरण है पुरातन, पुरातत्व, पुरापथ, पुराण, पुरावशेष, पुराचीन। शब्द है पुरः, उदाहरण है पुरोहित, पुरोधा, पुरोगामी। शब्द है पुरुष, पुरुष, अर्थ है आगे। उदाहरण है पुरस्कार, पुरस्चरण, पुरस्कृत। शब्द है पूर्व, अर्थ है पहले। उदाहरण है पूर्वज, पूर्वाग्रह, पूर्वार्ध, पूर्वाह, पूर्वानुमान, पूर्व निश्चित, पूर्वाभिमुख।
पूर्वाभिमुखी, पूर्वापेक्षा, पूर्वोक्त। अगला शब्द है बहिर् या बहि, अर्थ है बाहर। उदाहरण है बहिरागत, बहिर्जात, बहिर्भाव, बहिरंग, बहिर्द्वंद्व, बहिर्मुखी, बहिर्गमन। अगला शब्द है बहिस या बही, अर्थ है बाहर। उदाहरण है बहिष्कार, बहिष्कृत। शब्द है सा, उदाहरण अर्थ है सहित। उदाहरण है सजल, सप, सपत्नीक, सहर्ष, सपरिवार, सादर, सकुशल, सहित, साद, सोद्देश्य। अगला शब्द है सत, अर्थ है सम्मान। उदाहरण है सत्कर्म, सत्कार, सदगति, सज्जन, सद्धर्म, सत्संग, सत्कार्य, सच्चरित्र। शब्द है स्व, अर्थ है अपना। उदाहरण है स्वनाम, स्वजाति, स्वशासन, स्वाभिमान, स्वतंत्र, स्वदेश, स्वराज्य, स्वाधीन, स्वधर्म, स्वभाव, स्वार्थ, स्वाहित, स्वजन, स्वेच्छा। शब्द है स्वयं, अर्थ है अपने आप। उदाहरण है स्वयंभू, स्वयंवर, स्वयंसेवक, स्वयं पाणी, स्वयं सिद्ध। शब्द है सह, अर्थ है साथ। उदाहरण है सहाध्यायी, सहपाठी, सहकर्मी, सहोदर, सहयोगी, सहचर, सहयोग, सहकार, सहयात्री, सहानुभूति। फिर शब्द है कुछ अन्य कुछ अन्य शब्द जो उपसर्ग की तरह प्रयुक्त होते हैं, जैसे अध्य, अद्यतन, अध्यावधि। आवा, उदाहरण आवागमन, आवाजाही। शब्द उद, उदाहरण उद्गम, उद्धार। शब्द कत, उदाहरण कदम्बर, कदाचार, कदर्थ, कदस्य, कदाकार। उद का उद्गम उद्गार है। फिर है काम, उदाहरण है कामयाब, कामकाज, कामचोर, काम चलाऊ, कामदेव, कामधेनु, कामशास्त्र, कामाग्ध, कामाक्षी, कामाख्या, कामाग्नि, कामातुर, कामायनी, कामोन्माद। फिर शब्द है बर, उदाहरण है बर्दाश्त, बर्बाद, बरकरार, बर्खास्त। फिर है भू, उदाहरण है भूगोल, भूधर, भूचर, भूतल, भूकंप, भूगर्भ, भूदेव, भूपति, भूमंडल, भूमध्य सागर, भूख, भूखा, भूस्वामी, भूपालक। फिर शब्द है स्वी, उदाहरण है स्वीकार्य, स्वीकार, स्वीकृत। शब्द है मंद, उदाहरण मंद बुद्धि, मंद गति, मंदाग्नि, मंद भाग्य। शब्द है मत, उदाहरण मतदान, मतपत्र, मतदाता, मतवाला, मतगणना, मत संग्रह, मतभेद, मताधिकार, मतावलंबी। अगला शब्द है मद, उदाहरण है मद माता, मदमस्त, मदकारी, मदमत्त।
फिर शब्द है मधु। उदाहरण है मधुकर, मधुमक्खी, मधुसूदन, मधुबन, मधुबाला, मधुमेह, मधुशाला, मधुस्वर। शब्द है मन। उदाहरण है मन चला, मन चाहा, मन मोहन, मन भाया, मन हर, मन भावन, मन गढ़त, मन मुटाव, मन मौजी, मन मानी, मन सब। अगला शब्द है मरु। उदाहरण है मरुभूमि, मरुस्थल, मरु प्रदेश, मरुधर। फिर शब्द है महा। उदाहरण है महाभियोग, महाभारत, महायज्ञ, महायान, महारथी, महाराज, महाराष्ट्र, महासागर, महामंत्री, महाप्रयाण, महाकाल, महावीर। फिर शब्द है मान। उदाहरण है मानचित्र, मानदंड, मानहानि, मानदेय, मानसून, मान सरोवर। अगला शब्द है मित। उदाहरण है मितभाषी, मितव्यय, मितव्ययी, मिताहार। अगला शब्द है मुंह। उदाहरण है मुंहफट, मुंह बोला, मुंह मांगा, मुंह दिखाई, मुंह तोड़। फिर शब्द है मूल। उदाहरण है मूलभूत, मूलधन, मूल मंत्र, मूल ग्रंथ, मूल बंध। अगला शब्द है यथा। उदाहरण है यथाशक्ति, यथासंभव, यथा समय, यथावधि, यथाशीघ्र, यथास्थान, यथास्थिति। फिर शब्द है रंग, रंगमंच, रंगशाला, रंगरूप, रंग ढंग, रंगरेज, रंगरूट, रंगरसिया। अगला शब्द है रक्त। उदाहरण है रक्ततुंड, रक्तवर्ण, रक्तस्राव, रक्तकंठ। फिर अगला शब्द है रफू। उदाहरण है रफू चक्कर, रफूगर। फिर शब्द है लेखा। उदाहरण है लेखाकार, लेखाकर्म, लेखापाल, लेखाचित्र, लेखांकन। शब्द है लोक। उदाहरण है लोकगीत, लोककथा, लोकाचार, लोकनाथ, लोकपाल, लोकायुक्त, लोकहित, लोकतंत्र। शब्द है वज्र। उदाहरण है वज्रपाणि, वज्रदंत, वज्रांग, वज्रासन, वज्रयुध, वज्रायुध। शब्द है वग्र। उदाहरण है वग्रमूल, वग्रफल, वग्राकार। अगला शब्द है सार्व। उदाहरण है सार्वजनिक, सार्व अंतर, सार्वभौम, सार्वकालिक, सार्वदेशिक। तो दोस्तों ये थे शब्द जो कि हिंदी व्याकरण से संबंधित थे। ऐसे बहुत से हमने शब्द पढ़े। मेरे को नहीं लगता अब इससे ज़्यादा भी कुछ शब्द होंगे या होंगे तो मैं अगली वीडियो में भी उन्हें लेकर आऊँगा। तो आप इन सारे शब्दों को याद कर लें। इस पूरी वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।